क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से। क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।
गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।
नमस्कार दर्शकों, मैं पंडित चंदन शांडिल प्रतिदिन की तरह एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी के अपने एवं बेहद ही खास कार्यक्रम kundli darshan में। और आज kundli darshan के इस विशेष राशिफल विशेषांक कार्यक्रम में बात करेंगे 5 नवंबर 2018 के राशि फल के बारे में। जी हाँ, इस कार्यक्रम में जानेंगे कि कैसा गुजरेगा आपका आज का सोमवार का दिन। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आज का दिन अत्यंत ही पावन त्यौहार है, धनतेरस का त्यौहार है, जिसे हम धनत्रयोदशी के नाम से भी जानते हैं। 5 दिनों का ये दीपोत्सव की शुरुआत आज से ही हो जाएगी। दिन की शुरुआत विषकुंभ नाम के अशुभ योग से होगी और चंद्रमा बुध के राशि में ही दिन भर गोचर करेंगे कन्या राशि में, और दिन में हस्त नक्षत्र रहेगा। सोमवार को 6 राशि वालों के लिए शुभ फल प्रदान होगा, तो वहीं 6 राशि वालों को थोड़ा संघर्ष करना होगा। दिन के अंतिम समय में प्रीति नाम का शुभ योग का निर्माण भी हो रहा है। धनतेरस से संबंधित आपको अनेक कार्यक्रम की जानकारी हमारे इस kundli darshan चैनल पर मिल जाएगा। धनतेरस से संबंधित हमने 4 कार्यक्रम, 4 वीडियो इस चैनल पर अपलोड अब तक कर रखे हैं। 2018 के वीडियो आप देख सकते हैं। धनतेरस पर क्या खरीदें क्या नहीं खरीदें, उसके दो अलग-अलग वीडियो हैं। धनतेरस का शुभ मुहूर्त, धनतेरस पर झाड़ू का एक छोटा सा उपाय, ऐसे बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियो आपको हमारे इस चैनल पर मिल जाएगा। चलिए जानते हैं क्या है ग्रह, नक्षत्र और सितारों की चाल, क्या होगा आज के दिन आपके राशि का हाल। लेकिन आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग से।
आज विक्रम संवत 2075 कार्तिक मास कृष्ण पक्ष त्रयोदशी तिथि हस्त नक्षत्र और विष्कुंभ योग लगा हुआ है और आज सोमवार का दिन है। आज के दिन राहु काल सुबह के सात बजकर तीस मिनट से सुबह के नौ बजे तक रहने वाला है और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु काल में किसी भी प्रकार के शुभ या नए मांगलिक कार्य को प्रारंभ नहीं करना चाहिए। इससे निश्चित रूप से आपके कार्यों में कुछ समस्याएं उत्पन्न होती हैं। तो अब बात करेंगे, शुरुआत करेंगे सबसे पहले मेष राशि से, फिर धीरे-धीरे सभी राशि वालों के बारे में इस कार्यक्रम में बात करेंगे। लेकिन शुरुआत करें उससे पहले एक जरूरी सूचना उन दर्शकों के लिए जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं, वो वीडियो के नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब लिखे हुए बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको इस चैनल पर डेली अपलोड होने वाली हर वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशन के रूप में आपके मोबाइल तक पहुंच जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले मेष राशि के बारे में। मेष राशि वाले आज के दिन आपको जो सबसे अच्छी बातें हैं पहले मैं वो बताऊंगा। आज कहीं कोई निवेश, एक्स्ट्रा इनकम या किसी से बकाया पैसा मिलने के योग भी बन रहे हैं। भूमि और प्रॉपर्टी के कामों से धन लाभ हो सकता है। आप बहुत मजबूती और धैर्य से काम लेंगे। दिन भर पैसों के बारे में ही सोचते रहेंगे। आज आप जोश में रहेंगे और अपनी बुद्धि भी उपयोग करेंगे। प्रेम के मामलों में आप बहुत भाग्यशाली हो सकते हैं। अविवाहित लोगों को प्रेम का प्रस्ताव मिलने का योग नजर आ रहा है। कुछ विवाहित लोग भी साथ में बहुत अच्छे संबंध बिताते हुए एक साथ वक्त गुजार सकते हैं। आज के दिन आपको नकारात्मक विचार से दूर रखना रहना चाहिए। नेगेटिव बातें जो आपके पक्ष में है कि नकारात्मक बातों से, नकारात्मक विचारों से अपने आप को दूर रखें। हर काम को किसी भी तरह पूरी तरीके से डिपेंड होकर करेंगे तो आपको नुकसान होगा। तो कोशिश करें कि आप यदि किसी और मित्र या किसी परिवार वालों की सहायता ले सकते हैं या किसी सहकर्मी की सहायता ले सकते हैं तो जरूर ले लें। कार्य क्षेत्र की बात करें तो कार्य क्षेत्र से संबंधित कामकाज में आपको दौड़ धूप हो सकती है। किसी खास काम को लेकर आज आप थोड़े बहुत परेशान भी हो सकते हैं।
विद्यार्थियों के लिए दिन कुछ हद तक नकारात्मक रह सकता है और परिश्रम भी अधिक करना पड़ेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कमर और बदन में दर्द हो सकता है, इसलिए सावधान रहें। प्यार में आप अपने पार्टनर का सेहत का ख्याल अवश्य रखें। दिन आपको प्यारनुमा बीतने वाला है। आज के दिन उपाय में भगवान विष्णु की पूजन करें। विष्णु जी के मंदिर में या उनके चित्र के आगे आपको इत्र का भेंट करना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं वृषभ राशि वालों के बारे में। वृषभ राशि वाले, आज के दिन आपके लिए जो अच्छी बातें हैं, आप जो भी काम करेंगे उसमें आपको कुछ ना कुछ फायदा जरूर मिलेगा। सोचे हुए काम पूरे होने से खुशी मिलेगी। अचानक धन लाभ भी हो सकता है। काम से आपको पैसा मिलेगा। ऑफिस में कुछ खास बदलाव होने के भी योग बन रहे हैं। इसका असर आपके दिनचर्या पर पड़ेगा। इसी के साथ आपको आगे बढ़ने के मौके मिल सकते हैं। घूमने फिरने के लिए समय अच्छा है, लेकिन जो आपके लिए आज के दिन कुछ नेगेटिव रूप से राशिफल दर्शा रहा है, वो एक बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि कई सारे काम को एक साथ करने की कोशिश ना करें। इस कारण आप परेशान भी हो सकते हैं और मन में कुछ कंफ्यूजन की स्थिति बन सकती है। आज के दिन आपको अपने घमंड और गुस्से पर कंट्रोल करना चाहिए। किसी भी फैसले में जल्दबाजी करने से बचें। आज के दिन आपको बिजनेस में कुछ नए संबंध बन सकते हैं। कार्यक्षेत्र में सम्मान और सहयोग मिल सकता है। मेहनत में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। थोड़ा बहुत मानसिक तनाव भी हो सकता है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से मानसिक और शारीरिक थकावट के कारण आप थोड़ा सा परेशान रहेंगे, इसलिए जरूरी है कि खान पान में आप कुछ विशेष ध्यान दें। प्रेमी जोड़े के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। आपके पार्टनर आपकी भावनाओं को अच्छी तरीके से समझने वाले हैं और आज उनका मूड भी अच्छा रहेगा। आज के दिन भगवान शिव को जल अर्पित करना आपके लिए बहुत ही शुभ कारक रहने वाला है। अब आइए बात करते हैं मिथुन राशि के बारे में। मिथुन राशि वाले आज पुरानी चुनौतियों से निपटने के लिए आपको नई बात समझ में आ सकती है। आप कोई ऐसी नई बात सीख सकते हैं जो आने वाले दिनों में आपको बड़ा फायदा दे सकती है। आज आप अपनी मानसिक अस्थिरता दूर करने की कोशिश करेंगे और बहुत हद तक इसमें सफल भी हो जाएंगे। अपने काम समय पर पूरा करने की कोशिश करने वाले हैं।
लेकिन आज के दिन रोजमर्रा और महत्वपूर्ण काम को पूरा करने में आपको मेहनत और भागदौड़ कुछ अधिक करना पड़ सकता है। कोई भी निवेश करने के लिहाज से दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयुक्त नहीं है, इसलिए सोच विचार कर ही कोई निवेश करें। अगर नहीं करते हैं तो आपके लिए अच्छा है। भावनात्मक तौर पर कमजोरी या खालीपन भी कुछ महसूस आप कर सकते हैं। आपको सावधान इन बातों में रहना चाहिए। कुछ मामलों में आप जिद्दी स्वभाव के भी हो सकते हैं, इससे आपको कहीं ना कहीं नुकसान भी हो सकता है। धन की कुछ कमी आपके सामने आ सकती है। प्रेम प्रसंग को लेकर आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आज आप यदि किसी से प्यार करते हैं या कोई दोस्त जिसे आप बहुत दिनों से पसंद करते हैं, दोस्ती अच्छी है, तो आज के दिन आप उनको प्रस्ताव भेज सकते हैं, इसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी। कैरियर के दृष्टिकोण से विशेष रूप से बात करें तो कार्य क्षेत्र में अधिकारियों का सहयोग मिलता हुआ नजर आएगा। व्यापार बिजनेसमैन के लिए सामान्य रहेगा। स्टूडेंट्स को सफलता मिलेगी, बस थोड़ा सा सावधानी रखने की जरूरत है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आज आपको नींद में कुछ कमी और बदन में दर्द और थोड़ी सी थकावट रह सकती है। क्या करें आज के दिन उपाय? तो हनुमान जी को भगवान राम का नाम बड़ के पत्ता में लिखकर चढ़ाएं, यह आपके लिए अच्छा रहेगा। बड़ का पत्ता मतलब बरगद के पत्ते पर भगवान श्री राम का नाम लिखना है और वो हनुमान जी के चरणों में चढ़ाना है। यह आपके लिए बहुत उपयुक्त उपाय रहने वाला है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि। कर्क राशि वाले आज आपके लिए जो कुछ सबसे पहले अच्छी बातें मैं बताऊंगा वो कुछ पुरानी समस्याएं, कुछ पुरानी टेंशन खत्म हो सकती है। खुद पर आज आप ध्यान ज्यादा देंगे। जरूरत की चीजों पर पैसा खर्च हो सकता है। कामकाज में आप एक्टिव रहेंगे, सक्रिय रहेंगे। समाज एवं परिवार दोनों क्षेत्रों के काम आज पूरे हो जाएंगे। अचानक कोई यात्रा भी हो सकती है। दोस्तों से भी सहयोग मिलने के आसार नजर आ रहे हैं। नए लोग से कुछ दोस्ती होने के संकेत दिख रहे हैं। प्रोफेशनल रिलेशन मजबूत हो सकते हैं। आज आप किसी तरह का नशा छोड़ने का मन भी बना सकते हैं। भागीदारी में आपके लिए गए फैसले फायदेमंद हो सकते हैं। आज के दिन आपको नेगेटिव बातों पर जो विशेष रूप से ध्यान देना है कि परिवार या रिश्तेदारों की वजह से आपका कोई मूड खराब ना हो जाए, इन बातों पे ध्यान रखना है। कुछ लोग आपकी शिकायत कर सकते हैं, बेतुकी बातें भी आपके सामने आ सकती है। ये कुछ नेगेटिव बातें हैं जिनका आपको विशेष रूप से ख्याल रखना है। आर्थिक स्थिति में भी थोड़ा बहुत डगमग हो सकता है। रिश्तेदारों से अनबन होने के कुछ संकेत हैं, इसलिए सावधान रहें।
आज के दिन प्रेमी जोड़े के लिए दिन यदि देखते हैं तो अच्छा है। यदि लव प्रपोजल आप किसी को करते हैं या आपके सामने आ सकता है तो यह दिन सकारात्मक रूप से लव पार्टनर को समझा रहा है, दिखा रहा है। पार्टनर से कुछ सहयोग और धन लाभ भी हो सकता है। कैरियर में आपको बताया भी कि बिजनेस में किसी न किसी तरह का फायदा हो सकता है। कार्यक्षेत्र में आपका प्रदर्शन भी अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए समय थोड़ा सा नकारात्मक हो सकता है, सावधान रहें। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से पेट खराब हो सकता है, इसलिए भी सावधान रहें। लेकिन कैरियर को लेकर आपको कुछ बातें जो नेगेटिव बताया उस बातों पर ध्यान रखना चाहिए। अब आइए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वाले, आज आपको धन लाभ हो सकता है। आप दिमाग से मीठा बोलकर लोगों को प्रभावित कर सकते हैं। आज आपको दुश्मनों पर जीत मिल सकती है। कैरियर के मामले में बिल्कुल सही समय पर सही जगह आप मौजूद रहेंगे। किसी खास काम में पूरी ताकत से जुड़ जाएंगे। खुद को साबित करके आज आप दिखा सकते हैं लोगों के सामने अपने आप को। बेरोजगार लोगों के लिए दिन अच्छा रहेगा। किसी खास व्यक्ति से भी मुलाकात हो सकती है। आज के दिन आपके लिए कुछ विशेष रूप से ध्यान देना है कि मोबाइल फोन, कंप्यूटर या किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉनिक सामान ना ही खरीदें तो यह आपके लिए अच्छा है। खासतौर पर संचार के साधन या उनसे जुड़े कोई उपकरण आपको परेशान कर सकता है या उसके कारण आपका खर्चा बढ़ सकता है। लव लाइफ को लेकर आज थोड़ी सी स्थिति बहुत ज़्यादा उपयुक्त आपके अनुकूल नहीं दिख रही है। आज आपका लाइफ पार्टनर कहीं ना कहीं नाराज हो सकता है। किसी बात को लेकर आपसी विवाद की स्थिति हो सकती है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आज जोड़ों में दर्द हो सकता है। मौसम के बदलाव से सेहत खराब होने के कुछ हद तक योग बन रहे हैं, इसलिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अब आइए बात करते हैं अगली राशि सिंह राशि वालों के लिए, अगली राशि कन्या राशि वालों के लिए कैसा जाएगा आज का दिन। कन्या राशि वाले, आज जो आपके लिए अच्छी बातें हैं कि आपके कुछ जरूरी काम पूरे हो जाएंगे। आज आप कुछ उलझा हुआ मामला भी सुलझा सकते हैं। काम काज संबंधित कुछ अच्छे आइडिया आपको मिल सकते हैं। आज का दिन आपके लिए कई मामलों में उपयुक्त रह सकता है। अपनी व्यवहार कुशलता और सहन शक्ति से आज आप कुछ जरूरी काम निपटा लेंगे। ज़्यादातर चीज़ें खुद सुलझ सकती हैं, लेकिन पैसों को लेकर पार्टनर से कुछ अनबन होने के योग दिख रहे हैं।
पार्टनरशिप से जुड़े हुए कामों में विवाद हो सकता है। यहां तक कि आप अपने लाइफ पार्टनर, अपनी पत्नी के साथ, अपने जीवन साथी के साथ यदि खरीदारी करने के लिए जा रहे हैं तो किसी बात पर आपका मूड खराब हो सकता है, कोई विवाद हो सकता है। इसलिए इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। आज के दिन आपको खर्चा और काम दोनों ज़्यादा हो सकता है, इससे आप कुछ परेशान भी हो सकते हैं। इन बातों का विशेष ध्यान रखना है। छात्रों के लिए दिन सामान्य रहेगा। प्रेम प्रसंग को लेकर दिन अच्छा है। आज के दिन आपके आपसी रिश्ते मजबूत होंगे, पार्टनर आपकी भावनाओं को सम्मान करेंगे। आज के दिन शिवलिंग पर दूध अर्पित करें, इससे आपका दिन बहुत ही शुभ गुजरने वाला है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि तुला राशि। तुला राशि वाले, आज आपकी जो अच्छी बातें हैं कि आपकी आर्थिक स्थिति में कुछ बड़े बदलाव होने की संभावना बन रही है। इन पर आपकी नज़र भी आज रहने वाली है। बिजनेस या कार्य क्षेत्र संबंधित यात्रा हो सकती है। काम आज आपके पास रहने वाला है। दूर स्थान के लोगों से आपके संबंध अच्छे हो सकते हैं। लोग आपके मेहनत से बहुत कुछ सीखेंगे। आज के दिन आपको निपट चुके हुए काम को एक बार चेक कर लेना अच्छा रहेगा। कुछ बातों पर विशेष ध्यान देना है जो थोड़ी सी नेगेटिव आपको लेकर जा रही है आज के दिन में, कि थकावट हो सकती है, खर्च बढ़ने के कुछ योग दिख रहे हैं, ऑफिस में किसी बात को लेकर तनाव ना हो, इस बात पर भी आपको विशेष ध्यान देना है, किसी से मतभेद ना हो और एक्स्ट्रा दौड़ धूप हो सकती है, इन बातों में आपको संभल कर रहने की जरूरत है। लव लाइफ में आज पार्टनर से किसी न किसी तरह का फायदा मिल सकता है, सुख और प्रेम दोनों मिलेगा। कुल मिलाकर आज का दिन प्रेमी प्रसंग जोड़े के लिए अच्छा रहेगा। आज के दिन कैरियर में यदि बात करें तो खास करके विपरीत लिंग वालों के लोगों से सहयोग मिल सकता है। यदि आप लेडीज हैं तो आपको जेंट्स से, और यदि आप जेंट्स हैं तो आपको लेडीज से, किसी मेल को फीमेल मित्र से, फीमेल को मेल फ्रेंड से सहायता मिल सकता है और बकाया काम आज आप निपटा सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए दिन अच्छा रहेगा। अच्छे सफलता आपको बहुत कम मेहनत में भी मिल सकती है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आज आपका पहले से बहुत अच्छा रहने वाला है। अब आइए बात करते हैं अगली राशि वृश्चिक राशि।
वृश्चिक राशि वाले, आज आप जो भी सोचेंगे, जो करेंगे, उसमें आपको सफलता मिल सकती है। किए गए कामों का पूरा परिणाम भी आपको मिल सकता है। आप सही समय पर सही निवेश कर सकते हैं। पार्टनरशिप के काम से आज आपको कोई फायदा हो सकता है। रोजमर्रा के कामों से भी फायदा मिलने के योग नजर आ रहे हैं। जमीन जायदाद का कोई बड़ा काम आज निपट सकता है। ध्यान रखें, प्रॉपर्टी से जुड़ा फायदा आज हो सकता है। ऑफिस या बिजनेस में कोई नई पहल आप आज कर सकते हैं। कैरियर और सामाजिक क्षेत्र में प्रगति हो सकती है। पुराने कामों का कोई खास फायदा भी आपको मिल सकता है। कानूनी मामले भी सुलझने के योग नजर आ रहे हैं। लेकिन कुछ बातों में आज आपके मन में जो नेगेटिव बातें राशिफल के हिसाब से दिख रही है कि आपके मन में कुछ बातों को लेकर उथल-पुथल हो सकती है। ना चाहते हुए भी आप कुछ आज दूसरों को दिखाने के लिए अधिक खर्चा कर सकते हैं, इसलिए इन बातों से आपको विशेष रूप से बचना चाहिए। कभी दिखावे की कोशिश ना करें। आज के दिन लव लाइफ की यदि बात करें तो पार्टनर के प्रति आप बहुत संवेदनशील रहने वाले हैं। उसकी बातों में छुपे इशारे आज आप समझ लेंगे। आज के दिन आप एक बात का विशेष ध्यान रखें कि यदि आप अपने पार्टनर के साथ बैठते हैं, पार्टनर यानी यदि आप लव लाइफ में या मैरिड लाइफ में अपने साथी के साथ बैठते हैं तो उनसे कोई बात शेयर करना चाहते हैं तो शेयर कर दें, ना छुपाएं। स्वास्थ्य आज आपका उत्तम बना रहेगा और कार्य क्षेत्र में सम्मान जरूर मिलेगा। अब आइए बात करते हैं धनु राशि के बारे में। धनु राशि वाले, आज का जो सकारात्मक बातें हैं आपके पक्ष में राशिफल के अनुसार कि सोचे हुए काम आज शुरू कर सकते हैं। आज बिल और देनदारियों का भी आप कर्जा चुका सकते हैं। धन लाभ के भी योग बन रहे हैं। जिन लोगों से आपको पैसे लेने हैं उनसे भी वसूली कर सकते हैं। दिन आपके कुल मिलाकर फेवर में हो सकता है। कार्य क्षेत्र या ऑफिस से जुड़ी योजनाएँ पूरी होने के योग बन रहे हैं। ऑफिस और बिजनेस में आपके लिए गए फैसले से आज आपको बड़ा फायदा हो सकता है। आज कुछ घटनाएँ अचानक भी हो सकती है। आज के दिन आपको लेकिन कुछ नकारात्मक जो आपकी राशिफल दर्शा रही है उन बातों पर विशेष ध्यान देना है कि किसी के प्रति भी जलनशीलता का भावना अपने मन में ना आने दें और अपनी प्लानिंग में ही खुद ना उलझें। इसके साथ ही अपोजिट जेंडर पर भी अर्थात विपरीत लिंग के प्रति यदि मेल है तो फीमेल, फीमेल है तो मेल के प्रति अधिक खर्चा ना करें। इससे आपका आर्थिक बजट कुछ खराब हो सकता है। इन बातों पर ध्यान दें। लव लाइफ आज बहुत ही अच्छा रहेगा। प्रेमी जोड़े आज अपना समय बहुत ही सुकून और मधुरता से बिताने वाले हैं।
करियर में एक बात को आपको विशेष ध्यान देना है कि यदि आप बिजनेसमैन हैं तो कोई रिस्क ना लें। लोगों को आज के दिन उधार पैसा देने से बचें। स्टूडेंट्स के लिए दिन नॉर्मल रहेगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कुछ समस्याएं आपको हो सकती है। आज के दिन उपाय क्या करें? उपाय में चंदन का तिलक अपने मस्तिष्क पर करें, यह आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा। अब आइए बात करते हैं मकर राशि के बारे में। मकर राशि वाले आपके लिए जो सबसे पहले सकारात्मक बातें हैं कि आज का दिन आपके लिए खास रहेगा। कुछ ऐसी बातें आपके सामने आ सकती है जो आपको आने वाले दिनों में फायदा जरूर देगी। सितारे आपके सोचे हुए काम पूरे करवा देंगे। अचानक कोई अच्छी खबर आपको खुश कर सकती है, इससे आपको आत्मबल मिलेगा और दिन शुभ गुजरेगा। कोई बीमारी है तो वो ठीक हो सकता है। किस्मत के साथ आज आपको मिलने के कारण रुका हुआ पैसा भी वापस मिल जाएगा। नेगेटिव बातों पर जो आपको ध्यान देना है कि पिछले कुछ दिनों से जो प्लानिंग आपके दिमाग में है उस पर काम आज शुरू ना ही करें तो वो अच्छा है। किसी से जबरदस्ती अपने बात मनवाने की कोशिश ना करें, ऐसा करने से आपको उल्टा ही नुकसान हो सकता है। लव लाइफ की यदि बात करें तो आज का दिन अच्छा है। आप लोग एक साथ टाइम एक्सपेंड करेंगे, कहीं घूमने जा सकते हैं, अच्छी बातें एक दूसरे को शेयर करने वाले हैं। और करियर में मैंने आपको पहले भी बताया, काम में मन लगेगा, धन लाभ होने के योग हैं। कुछ लोग छुट्टी मनाना भी आज पसंद कर सकते हैं। आज के दिन आपको थोड़ा सा वाणी पर संयम रखना चाहिए। स्टूडेंट्स को सफलता मिलने में थोड़ी सी परेशानी आ सकती है। अब आइए आज का दिन का उपाय आपके लिए जो खास है कि भगवान श्री गणेश जी को लड्डू का भोग लगाना आपके लिए शुभ रहेगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले आज का दिन आपके लिए जो सकारात्मक बातें हैं उनको मैं सबसे पहले बताऊंगा। आपको कोई खास काम निपटाने पर शांति मिलने वाली है। कोई पुरस्कार या कोई मान सम्मान भी आपको मिल सकता है, जैसे कि कोई सामाजिक रूप से आपकी तारीफ भी कर सकता है। साथ के कुछ लोगों से सहयोग और प्रोत्साहन भी मिलने वाला है। कोई नया काम शुरू करने से पहले उससे संबंधित अनुभवी लोगों से सलाह आप जरूर ले लें। एक बात आपको ध्यान रखना है, अपनी ज्यादातर प्लानिंग को गुप्त रखें। कहीं से आपको कुछ निवेश की सलाह भी आज मिल सकती है। आज के दिन आपको सावधान किस बात से रहना है कि किसी भी नकारात्मक बातों को अपने मन में ना आने दें और दोस्तों एवं भाइयों के मदद यदि थोड़ा कम मिलता है या नहीं मिलता है तो इससे आप दुखी ना हो और अपने मन को संतोष बनाए रखें। और जो भी गलती आज अगर आपसे हो चुकी है किसी काम को करते हुए तो उसको लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान ना हो। नतीजा आपको आने वाले समय में सही मिलेगा। धैर्य को बनाए रखें।
निवेश को लेकर आज सावधान रहना है, कहीं किसी के कहने पर अतिरिक्त निवेश ना कर दें। आज के दिन लव लाइफ की यदि बात करें तो कुछ डिस्टर्बेंस आपस में हो सकती है, थोड़ा बहुत मनमुटाव आपस में हो सकता है। धन हानि के कुछ बातों में योग बन रहे हैं, इसलिए आपको सावधान भी रहना है। जो नेगेटिव बातें हैं उसके आधार पर आपको बता रहे हैं। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से पेट में कुछ तकलीफ हो सकती है। आज के दिन शिवलिंग पर बेलपत्र में भगवान श्री राम का नाम लिखकर चढ़ाएं, यह आपके लिए बहुत ही अच्छा उपाय साबित होगा। अब आइए बात करते हैं अगली राशि मीन राशि। मीन राशि वाले आज अचानक आपके मन में कोई बात आ सकती है, उससे ही आपको अपने सवालों का जवाब मिल जाएगा। कंफ्यूजन की स्थिति खत्म हो जाएगी। रूटीन के कामों से धन लाभ फायदा होने के योग बन रहे हैं, जिससे आपको बड़ा फायदा भी मिल सकता है। आपको मेहनत पर आज बहुत अच्छी सफलता मिलेगी, जिससे आप प्रसन्नचित्त आज दिन भर रहने वाले हैं। नतीजे आपके फेवर में होंगे। किसी पुराने काम को निपटाने के बाद आज आपको फायदा हो सकता है। नेगेटिव बातें जो आपको कुछ ध्यान रखना है कि मन में हल्की बेचैनी हो सकती है। आपको फायदा जरूर होगा, लेकिन घर और ऑफिस दोनों ही जगह परेशानी वाला माहौल उत्पन्न हो सकता है, इसलिए सावधान रहें और खर्चे को सीमित करें, कंट्रोल करें, उतना ही खर्च करें जितना जरूरत हो। कुछ लोग आज यदि किसी का देनदार हैं तो उन पर पैसा की डिमांड आ सकती है, पैसा मांगने वाले आपके सामने आ सकते हैं। लव लाइफ की यदि बात करें तो बहुत ही अच्छा दिन रहेगा, प्रेम प्रस्ताव मिल सकते हैं। विपरीत लिंग के प्रति आज आपका आकर्षण बना रहेगा। अविवाहित लोगों का आज विवाह के कुछ अच्छे प्रस्ताव आ सकते हैं। प्यार के मामलों के लिए दिन बहुत ही उत्तम रहेगा। आज के दिन उपाय क्या करें? उपाय में हनुमान जी को पान का भोग लगाएं, यह आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ रहेगा। तो दर्शकों, आपने देखा क्या कहता है आपका आज का राशिफल। इसी तरीके से ज्योतिष एवं धर्म से जुड़े अनेक रहस्यपूर्ण महत्वपूर्ण बातों की जानकारी प्राप्त करने के लिए जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी एक बार फिर से दिवाली की, धनतेरस की। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय माता दी, राधे राधे।
क्या कहती है आपकी राशि? जानिए अपनी कुंडली एवं राशियों का पूर्ण विश्लेषण आचार्य चंदन शांडिल्य जी से।